नमस्कार दोस्तो आरार रिस्पी में आपका स्वालत है आज मैं बनाने जा रही हूं नमक पारे नमक पारे बनाने के लिए 20 ग्राम मैदा एक कप गी दो छोटी चमच नमक या सौदम साफ दो छोटी चमच अजवाइन एक गिलास पानी दो कप ओल तरलें के लिए चलो बनाना सुरू करते हैं तो से पहले में एक बावल लूँगी यह मैदा डालूँगी अब इसमें हम गी डालेंगे मैंने या पर तीन चमच गी यूज किया है अब यह नमक डालेंगे अजवाइन डालेंगे इसे मिक्स कर लेंगे अच्छे से अब यह पानी डालेंगे अब इसका एक डो तयार करेंगे अब थोड़ा पानी और डालूँगी भी देखिए आदा ग्लास पानी उचुगा है मैरा अब यह से अच्छे से मिक्स करेंगे जैसे हम आटा लगाते हैं नमक पारी के लिए आटा मारा तयार हो गया है अब इसे हम दस मिनट के लिए डग देंगे दस मिनट हो गए अब मैदा को चक करेंगे यह देखिए मैदा हमारी फूल गई है अब इसे थोड़ा और कूंतेंगे अब यह रख देंगे अब इसके छोटे-छोटे बॉल्स बना लेंगे अब इसे अतेली की साथा से हमें इसे चिगना करेंगे इसकी लोई बनाएंगे अब यह देखिए अब यह चक्रा लिया है अब इस पर हम बेलेंगे इसको ज्यादा पतला नहीं करें इसको मोटा राके ताकि जो हमारे नमक पा रहे हैं जो थोड़ी क्रेस्पी बनेंगे यह दाइक है अब ने बेल दिया इसको अब हम चक्को के साथा से इसे काटेंगे इसमें आप चाहें तो तीन कट लगा सकते हैं लेकिन मैंने यह पर एक ही लगा रहाए अब हम गया सॉम करेंगे कडाई गरम करेंगे अब इसमें ओल डालेंगे अगड़ को गरम होने देते और अमारा गरम हो गया है इसे चैक करने के लिए थोड़ा आटा डालरें पता चल गजाए गरम हुआ है यह नहीं यह देखिए आठा मारा खूल के उपर आ रहा है इसका मतलब ऑल हमारा गरम हो गया अब इसमें एक टिक कर गें नमक पारे को छोड़ेंगे गैस लो रखेंगे क्योंकि इस से थोड़े अच्छे सिखेंगे और कच्छे नहीं रहेंगे बीच में एक एक करके सभी को डाल दे इस तरह हमने सभी को एक एक करके डाल दिया है अब इने हम धीरे-धीरे पलतेंगे इसे गैस बिल्कु नो रखेंगे इसे बिल्ली आग पर ही सेखेंगे इने हम ब्राउन होने तक सेखेंगे यह देखेंगे अभी हमारी ब्राउन नहीं होए नमक पारे आप यहां मिकार लेंगे कड़ाई से नमक पारे हमारे बनके तयार है यह देखिए हम आप यह तोड़के दिखाएंगे अंदर से यह देखिए बहुत क्रेस्पी और बहुत अच्छे सिकें यह बिल्कुल भी कच्छे नहीं अंदर से प्लीज आप इस रेस्पी को ज़रू ट्राइ करिएगा दोस्तों में सेर कीजिए कमेंट कीजिए अगर मेरे वीडियो आपको अच्छा लगा हो प्लीज मेरे चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें